पुराणों में, अपने शास्त्रों में, अपने बुजुर्गों से सुनते चले आए हैं कि बड़े भाग मानुष तन पावा। यह मानव तन बड़े भाग्य से प्राप्त होता है। इस मानव तन को देवताओं के लिए भी दुर्लभ कहा गया है कि देवता भी इस मानव तन को प्राप्त करने के लिए तरसते हैं। ऐसा क्यों कहा गया है? ऐसा इसलिए कहा गया है क्योंकि मानव जीवन ही एक ऐसा मात्र जीवन है जिसके, जिसे प्राप्त करके अगर आपने आध्यात्मिक मार्ग पर बढ़ा दिया, यदि आपने धर्म के पथ पर बढ़ा दिया, यदि आपने योग के पथ पर बढ़ा दिया, तो यही एकमात्र जीवन है जो आपको समाधि और मुक्ति के पथ पर ले जा सकती है। अंधी दौड़ में मत दौड़िए, भागा दौड़ की जिंदगी से खुद को विराम दीजिए और विचार कीजिए, क्या वास्तव में नित्य प्रतिदिन सुबह उठ जाना, दिन भर के जो छोटे मोटे कार्य करते हैं वो करना और रात्रि में जाकर के विश्राम कर लेना, क्या यही जीवन है? जरा विचार करके देखिए कि जिस लक्ष्य की ओर हम जा रहे हैं क्या वह सही दिशा है? जब आप विचार करेंगे तो आप पाएंगे कि वास्तव में आप ऐसे मार्ग पर चलते चले जा रहे हैं जहां आपको आपके लक्ष्य का ही भान नहीं है। दौड़ लगी है, होड़ लगी है, कौन किससे आगे बढ़ जाए, कौन कितना धन कमा ले, कौन किससे बड़ा हो जाए, यही होड़ लगी हुई है और इसी दौड़ में सभी दौड़ते चले जा रहे हैं। विचार भी नहीं करते कि आज आपके पास लाखों हैं तो आपसे बड़ा कोई करोड़पति भी बैठा है। यदि आपके पास आज साइकिल है तो किसी के पास बाइक है, किसी के पास बाइक है तो उसके पास कार है, एरोप्लेन है। आप बढ़ते चले जाएंगे, ना तो आपकी इच्छाओं की का अंत होगा और ना ही आपसे आगे बढ़े हुए लोगों का अंत होगा। आप पूरा जीवन लगा देंगे, आप कितने भी, आप विश्व के सबसे अमीर बन जाएंगे, मगर कुछ सालों में आप देखेंगे कि आपसे भी ज्यादा अमीर कोई आगे खड़ा हुआ है। इस दौड़ का कोई अंत नहीं है। अरे बढ़ना है तो उस मार्ग पर बढ़िए। हो सकता है इस धन की अंधी दौड़ का कोई अंत ना हो, मगर यदि आप धर्म की दौड़ पर दौड़ेंगे, अध्यात्म की दौड़ पर दौड़ेंगे, तो मुक्ति और समाधि ही इसका जीवन का लक्ष्य और अंत है। विचार कीजिए, धर्म का तात्पर्य केवल पूजा पाठ कर लेना नहीं होता। धर्म का तात्पर्य रोज सुबह अगरबत्ती और आरती और घंटी बजा लेना नहीं होता। धर्म का तात्पर्य है 24 घंटे आपके मन, मस्तिष्क, विचार, आपके कर्म, वह प्रत्येक कर्म जो आपको प्रकट सत्ता की ओर ले जाए वह धर्म है। वह प्रत्येक कर्म जो आपको प्रकट सत्ता से दूर कर दे वह अधर्म है।
आपको विचार करना होगा, आपको निर्णय करना होगा कि हमें किस मार्ग पर चलना है, धर्म के मार्ग पर चलना है या अधर्म के मार्ग पर चलना है। अब विचार करते हैं कि मानव जीवन के धर्म क्या है, मानव जीवन के कर्तव्य क्या है, आखिर ये जीवन मिला है तो क्या करें हम? यदि वास्तव में मानव जीवन है और आभास है इस बात का, जीते तो सभी हैं, इसी भीड़ में खत्म हो जाते हैं, कोई नहीं जानता, कोई नहीं पहचान पाता। अगर वास्तव में मानव जीवन प्राप्त करके अपने इस जीवन को धन्य मानते हो, अपने इस जीवन को गौरवान्वित मानते हो, तो अपने तीन कर्तव्यों का पालन करो। मानव का सबसे पहला कर्तव्य मानवता की सेवा करना। मानवता की सेवा कैसे की जाए? आज तो जिधर भी नजरें घुमा करके देखो, मानवता पूरी तरह से समाप्त होती चली जा रही है। लोगों के अंदर मानवता मर चुकी है। यदि आज चौराहे में किसी को मारा जा रहा होता है, पीटा जा रहा होता है, लोग वीडियो बना लेते हैं, मगर बढ़ करके कोई उसकी मदद के लिए आगे नहीं बढ़ता। आज मानवता इस हद तक समाप्त हो चुकी है कि किसी का शोषण करने से पहले व्यक्ति एक पल के लिए भी विचार नहीं करता। एक दूसरे की मदद करना, परोपकार करना, लोगों के जीवन में सुधार लेकर के आना, यह भाव जीवन से नष्ट होते चले जा रहे हैं। आप किसी का धन दे करके, किसी को धन दे करके आप उसकी सेवा नहीं कर सकते। आप आज उसे कुछ रुपए देंगे, कल को वह उसे, अगर वह धर्मवान नहीं होगा तो वह उसका दुरुपयोग करके उसे भी नष्ट कर देगा। यदि वास्तव में किसी की आप सहायता करना चाहते हो तो उसके जीवन को नशा मुक्त कर दो, उसके जीवन को मांसाहार मुक्त कर दो, उसके जीवन को चरित्रवान बना दो, उसके जीवन को धर्मवान बना दो। इससे बड़ी मानवता की और कोई दूसरी सेवा नहीं हो सकती। दूसरा कर्तव्य है अपने धर्म की रक्षा करना। और धर्म की रक्षा कैसे हो? आज तो धर्म को और धर्म की रक्षा को एक अलग ही तरीके से लिया जाता है। आज हिंदू मुस्लिम को मारने को तैयार है, मुस्लिम हिंदू को मारने को तैयार है। जितने भी बकाया धर्म है वो आपस में एक दूसरे को दबाने का प्रयास करते हैं, एक दूसरे से लड़ने का प्रयास करते हैं। यह धर्म नहीं है और यह धर्म की रक्षा भी नहीं है। धर्म की रक्षा का वास्तव मतलब है अपने धर्म का दृढ़ता के साथ पालन करना, अपने धर्म पर निष्ठा विश्वास रखना, समर्पण रखना, अपने धर्म को छोड़ करके कभी जाना नहीं और दूसरों के धर्म का सम्मान करना, यही वास्तविक धर्म है।
यदि वास्तव में धर्म की रक्षा करना चाहते हो तो समाज में सद्भाव लाना होगा, एक दूसरे का सम्मान करना होगा और अपने धर्म पर पड़े हुए आवरणों को उठाना होगा। आज हर धर्म में कमियां व्याप्त हैं, आज हर धर्म में लड़ाने वाले धर्माधिकारी ही हैं। आपस में कोई लड़ना नहीं चाहता, मगर धर्म में जो धर्माधिकारी बैठे हैं वह खेल रचते हैं जनता को आपस में लड़ाने का। कभी उन धर्माधिकारियों से जाकर के पूछना कि धर्म के जब युद्ध हुए हैं, जब दंगे होते हैं, तो तुम्हारा परिवार कहां जाकर के छुप जाता है? जब दंगों में घर जलाए जाते हैं, छोटे छोटे बच्चे आग में झुलस करके मर जाते हैं, तब तुम्हारे घर वाले और तुम कहां होते हो? इस बात का जवाब दो। धर्म के नाम पर लड़ना कभी भी राष्ट्र हित में नहीं हो सकता, धर्म हित में नहीं हो सकता। इसीलिए धर्म के नाम पर होने वाले दंगों से अपने आप को सदैव दूर रखना आपका धर्म है, आपका कर्तव्य है। धर्म के नाम पर यदि कोई लूट करता है, धर्म के नाम पर यदि कोई आपका शोषण करता है, तो उसके विरोध में आवाज उठाना आपका धर्म, कर्म और कर्तव्य बनता है। आज एक दौड़ लगी हुई है और कोई विचार नहीं करना चाहता, आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। विचार करिए, धर्म की रक्षा कैसे हो पाएगी? धर्म की रक्षा तब हो पाएगी जब आप अपने छोटे छोटे बच्चों को अपनी धार्मिक पुस्तकों से जोड़ करके रखेंगे। आप में से इतने लोग यहां पर बैठे हैं, अगर कुछ बुजुर्ग लोगों की बातें छोड़ दी जाएं या बच्चों से अगर पूछ लिया जाए कि आप भगवान राम के बारे में क्या जानते हैं, भगवान कृष्ण के बारे में क्या जानते हैं, तो वह इधर उधर बगले झांकने लग जाएंगे। और यदि आप उनसे पूछ लेंगे कि आप ऐश्वर्या राय, शाहरुख खान, सलमान खान के बारे में क्या जानते हैं, तो वो जाने उनके कितने गाने, कितनी पिक्चरों के नाम आपको फटाफट सुनाते चले जाएंगे। यह है हमारे धर्म का पतन। यदि आप पूछोगे अपने महापुरुषों के बारे में, देशभक्ति गाने के लिए आप जब बोलोगे तो वह इधर उधर घूमते रह जाएंगे, देखते रह जाएंगे। और फिल्मी गाने को कहोगे तो ऐसे ऐसे अश्लील गाने आपको सुना देंगे, ऐसे ऐसे चरित्रहीन गाने आपको सुना देंगे कि आपको अपना मुंह छुपाने के लिए जगह भी प्राप्त नहीं होगी। क्या इन्हें हमने जन्म दिया है? यह हमारे पूर्वजों की संतानें हैं? या इसी भारत देश की संतानें हैं? या ऋषियों मुनियों की संतानें हैं? विचार करिए, हम अपनी पीढ़ी को किस ओर ढकेल रहे हैं। संस्कारों की बात जब आती है तो हम क्यों ऊपर देखने लग जाते हैं? हम क्यों पश्चात सभ्यता की ओर देखने लग जाते हैं, पश्चात संस्कृति की ओर ही देखने लग जाते हैं? अरे संस्कारों की बात करनी है तो अपने पूर्वजों के संस्कारों को देखिए। हम उसी संस्कार के संवाहक हैं जहां पिता का एक आदेश होने पर भगवान श्री राम राज्याभिषेक को छोड़ करके वनवास चले जाते हैं।
हम उस परंपरा, उस संस्कार के संवाहक हैं जहाँ पर आजादी के लिए 15-16 साल के युवा हंसते हंसते फांसी पर झूल जाते हैं। संस्कृति और संस्कार अपने बच्चों को दीजिए, नहीं कल को बच्चे जब लात मार के, जब धक्का दे के घर से बाहर निकालते हैं तो आपको दुख होता है। मगर यदि वास्तव में आप अपने बच्चों को संस्कार देंगे, जब भाई भाई आपस में लड़ते हैं, जब आपको दुख होता है, मगर यदि आप अपने बच्चों को संस्कार देंगे तो याद करिए भरत जी को, जिन्होंने चौदह वर्ष खड़ाओं से राज करा लिया, खुद कभी सिंहासन पर नहीं बैठे। याद करिए श्रवण कुमार को, जिन्होंने माता पिता की सेवा के लिए, तीर्थ कराने के लिए अपने कांधे पर बिठा करके उनको तीर्थ यात्राएं कराई। यह संस्कार कौन देगा अपने बच्चों को? यह संस्कार आपको और हमें प्रदान करना है अपने आने वाली पीढ़ियों को। जागना होगा, निर्णय लेना होगा, हमारे धर्म की रक्षा तब हो पाएगी जिसे तुम धर्म की रक्षा समझ रहे हो, जिस धर्म की रक्षा को दंगे के बदले में, दंगे के रूप में आप बदल रहे हो, वह धर्म की रक्षा नहीं हो सकती। विचार कीजिए, प्रातःकालीन प्रतिदिन सुबह उठिए, पूजा कीजिए और अपने बच्चों को अपने बगल में बैठाइए। आपने धार्मिक ग्रंथों का, रामायण का, श्री भगवत गीता का पाठ अपने घर में बच्चों को सिखाइए, उनको बताइए। जीवन में यदि आध्यात्मिक ज्ञान है, यदि धर्म का ज्ञान है, तो आजकल जो छोटे-छोटे बच्चे और युवा आत्महत्या की ओर बढ़ रहे हैं ना, उनके कदम कभी आत्महत्या की ओर नहीं बढ़ पाएंगे। क्योंकि धर्म ही एक ऐसा माध्यम है, क्योंकि धर्म ही एक ऐसी शक्ति है जो संसार की सभी विपदाओं से, सभी समस्याओं से लड़ने की ताकत हमें प्रदान करती है। तीसरा कर्तव्य, अपने राष्ट्र की रक्षा करना। सैकड़ों वर्षों की आजादी झेलने के बाद, लाखों लाख कुर्बानियों के बाद हमारे देश को आजादी प्राप्त हुई। कितना खून बहा, कितनी कुर्बानियां लगी, तब जाकर के देश आजाद हुआ। मगर दुख की बात कि उन अंग्रेजों ने, उन विदेशियों ने हमारे देश को इतना नहीं लूटा जितना आजादी के बाद हमारे देश के गद्दारों ने, देश के राजनेताओं ने देश को लूटा है। राष्ट्र रक्षा की जब बात आती है तो हर कोई छुपने का बात करने लगता है कि आप इसकी बात मत कीजिए, आप इसके बारे में मत बोलिए।
अरे अगर हम और आप नहीं बोलेंगे, जब हम धर्म में पथ पर चलने वाले लोग नहीं बोलेंगे, तो फिर इन अधर्मियों के साथ टकराएगा कौन? इन अधर्मियों के साथ लड़ाई कौन लड़ेगा? इन अधर्मियों के खिलाफ आवाज कौन उठाएगा? राष्ट्र रक्षा हमारा तीसरा कर्तव्य, महत्वपूर्ण कर्तव्य। जिस थाली पर खाते हैं उस थाली पर कभी छेद नहीं करना चाहिए। हमारा कर्तव्य बनता है जिस मातृभूमि के लिए हमारे पूर्वजों ने कुर्बानियां दी हैं, जिस मातृभूमि के लिए, जिस मातृभूमि का अन्न धन हम खाते हैं, उस मातृभूमि के प्रति हमारे कर्तव्य होते हैं। हमें जागना होगा, हमें देखना होगा। लोग हमसे भी पूछते हैं कि आपने मानवता की सेवा के लिए भगवती मानव कल्याण संगठन का गठन किया, बहुत अच्छा संगठन है, लाखों लाखों लोग जुड़ते चले जा रहे हैं, करोड़ों लोगों को आपके संगठन ने नशा मुक्त कर दिया, बहुत ही अच्छा कार्य किया। धर्म की रक्षा के लिए आपने पंचज्योति शक्ति तीर्थ सिद्धाश्रम धाम केंद्र बनाया, करोड़ों करोड़ों लोग वहां से दीक्षा प्राप्त करके मां की साधना की ओर जड़ गए, बढ़ गए। जिनके घरों में पूजा पाठ नहीं होते थे, उनके घर के छोटे छोटे बच्चों के मुख से भी जय माता की, जय गुरुवर की शब्द उद्घोष होने लगे। जो कभी दीन असहायों का जीवन जीते थे, मां की आराधना, मां की साधना से उनके घरों में सुख शांति समृद्धि आने लग गई। जो बड़े बड़े नशा करने वाले नशा छोड़ नहीं पा रहे थे, उस धाम में एक बार जाकर के अपना सर झुकाने से और संकल्प लेने से नशा मुक्त होते चले गए। और जब बात तीसरे कर्तव्य, राष्ट्र रक्षा और तीसरी धारा की आ जाती है, भारतीय शक्ति चेतना पार्टी की, तो लोग हमसे सवाल करते हैं कि आपको भारतीय शक्ति चेतना पार्टी का गठन करने की आवश्यकता क्यों पड़ी, आपको क्या आवश्यकता पड़ी राजनीति में आने की? तो हम भी उन्हें हंस करके मुस्कुरा करके जवाब देते हैं कि यदि अच्छे लोग, यदि धर्मवान लोग, यदि नशा मुक्त लोग, यदि मांसाहार मुक्त लोग, यदि चरित्रवान लोग, यदि चेतनावान लोग, यदि धर्मवान लोग, यदि समाज सेवा का भाव रखने वाले समाज सेवक और समाज सुधारक राजनीति में ना आए, तो आप क्या चाहते हो कि अनीति न्याय अधर्म करने वाले राजनीति पर बढ़ते जाएं? आवश्यकता पड़ी है भारतीय शक्ति चेतना पार्टी की, क्योंकि हमारे इसी देश में एक छोटी सी बच्ची भात भात कहते हुए अपने प्राण त्याग देती है। हमारे इसी देश में हमारी महिलाएं घर से बाहर रात्रि में निकलने पर डरती हैं। रोज अखबारों को खोल करके देखने पर, टीवी चैनलों को खोलकर देखने पर किसी ना किसी महिला का बलात्कार, सामूहिक बलात्कार और उसकी हत्या के प्रकरण रोज देखने को मिलते हैं।
आवश्यकता पड़ी है जब मेरे इसी देश में मेरे गणतंत्र दिवस के दिन पर, मेरे लाल किले पर जब राष्ट्र ध्वज का अपमान होता है और सत्ताएँ चुप रह जाती हैं, तब आवश्यकता पड़ती है भारतीय शक्ति चेतना पार्टी के कार्यकर्ताओं को एकजुट होने की। जब मेरे देश पर टुकड़े टुकड़े गैंग के लोग दिल्ली पर भारत तेरे टुकड़े होंगे जैसे नारे लगाते हैं, तब आवश्यकता पड़ती है भारतीय शक्ति चेतना पार्टी की। जब मेरे देश का नेता, जब मेरे राज्य का नेता, जब मेरे देश का मुखिया, जब मेरे राज्य का मुखिया मेरे भाइयों को नशा पिला करके उन्हें नशेड़ी बनाता है, मेरी महिलाओं का सम्मान जीतता है, तो आवश्यकता पड़ती है भारतीय शक्ति चेतना पार्टी की। जब मेरे इसी देश में आंदोलनों के नाम पर तोड़-फोड़ की जाती है, आगजनी की जाती है, लोगों की हत्याएं की जाती है, तब आवश्यकता पड़ती है भारतीय शक्ति चेतना पार्टी की। सत्तर साल हमारे देश का शोषण होता रहा, हम चुप रहे, लोगों ने आस लगाई। कांग्रेस तो सब वैसे भी उम्मीद हार चुके थे, छोड़ चुके थे, क्योंकि अगर आज की डेट में कह दिया जाए तो जितनी राष्ट्र विरोधी ताकतें हैं, जितने वामपंथी विचारधारा के लोग हैं जो देश को तोड़ना चाहते हैं, जितने भी ऐसे लोग हैं जो देश की एकता और अखंडता के लिए खतरा है, केवल वही ऐसी पार्टी के साथ जुड़ करके आज कार्य कर रहे हैं। उनके साथ कार्य किया गया, उनसे उम्मीद लगाई गई कि वह देश के लिए कुछ करेंगे, मगर वह पूरी तरह से असफल हुए। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी की बारी आई। विचार किया देश ने, सोचा कि शायद यह देश के लिए कुछ करेंगे। कुछ कार्य तो हुए, मगर वास्तव में जो वादे जनता के बीच आए थे वह आज भी वैसे के वैसे अधूरे हैं, वह पूरे नहीं हो पाए। आज भी देश में भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है। आप करा के देख लो, बिना अपने पैसे दिए कोई एक छोटा सा भी काम नहीं हो सकता। आज अपराध चरम सीमा पर बढ़ता चला जा रहा है। आज आए दिन ऐसी घटनाएँ देखने को मिलती हैं कि रोंगटे खड़े हो जाते हैं, मगर सारी व्यवस्थाएँ वैसी की वैसी। और आप हमसे पूछते हो कि आपको भारतीय शक्ति चेतना पार्टी की आवश्यकता क्यों पड़ी? हमने संकल्प ठाना है परिवर्तन का, हमने संकल्प ठाना है इस राष्ट्र को विश्व गुरु बनाने का, हमने संकल्प ठाना है अनीति, अन्याय, अधर्म से मुक्त करते हुए, भय, भूख, भ्रष्टाचार से मुक्त करते हुए इस देश को एक नंबर पर आगे ले जाने का।
हम गर्व के साथ कहते हैं कि हमारी भारतीय शक्ति चेतना पार्टी के साथ हमारी भारतीय शक्ति चेतना पार्टी का एक भी पदाधिकारी और एक भी प्रत्याशी कभी भी नशा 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 करने वाला नहीं होता, कभी भी मांसाहार करने वाला नहीं होता। वह पूर्णतः नशा मुक्त, मांसाहार मुक्त, चरित्रवान और समाज सेवक होता है। इसीलिए हम बात करते हैं इन तीनों धाराओं के साथ एकजुट होकर के चलने की। हमारी नीयत में तो कोई खोट नहीं है, हमारी नीयत तो बिल्कुल साफ है और हमें हार जीत की चिंता भी नहीं है। हार जीत हमारा लक्ष्य है ही नहीं, हमारा लक्ष्य है तो घर घर में परिवर्तन होना और हम उसी के लिए प्रयास कर रहे हैं। हमें तो विश्वास है कि जब हम इसी तरह प्रयास करते जाएंगे, घर घर को नशा मुक्त करते जाएंगे, मांसाहार मुक्त बना करते जाएंगे, जागृत करते जाएंगे, तो एक ना एक दिन इस देश में परिवर्तन अवश्य आएगा। एकजुट होइए। महिलाएं बहुत डरती हैं, घर से निकलने में सोचती हैं। अरे याद करिए, इस देश में जितने भी युद्ध हुए हैं, महिलाओं की अग्रिम भूमिका रही है। याद करिए अपने पूर्वजों को, अपने जीवन को संकुचित मत करिए, अपने बच्चों को अच्छे संस्कार दीजिए। महिलाएं परिवार की नींव होती हैं। यदि आप अपने घर में महिलाओं का सम्मान नहीं करते, यदि आप अपने घर में उन्हें उचित स्थान नहीं देते, तो यकीन मानिए कि आपके घर का एक पहिया कहीं ना कहीं कमजोर है और आपके घर की गाड़ी बहुत दूर तक नहीं जा पाएगी। महिलाएं बच्चे की पहली अध्यापक होती है, उनकी कर, उनका कर्तव्य होता है बच्चों को अच्छे संस्कार दें, उन्हें धर्म अध्यात्म के मार्ग पर बढ़ाएं। बहुत ही सराहनीय कार्य, बहुत ही अच्छा कार्यक्रम आपने अपने क्षेत्र में संपन्न किया। जिस प्रकार से आप सभी ने हमारा यहाँ पर स्वागत किया, महिलाओं ने कलश लेकर के, छोटे-छोटे बच्चों ने आगे चलते हुए उत्साहपूर्वक जिस प्रकार से हमारा स्वागत किया, वास्तव में आप सभी का प्रेम और स्नेह सदा सदा के लिए हमारे दिल में वास करेगा। अगर आपका प्यार, आपका साथ, आपका विश्वास इसी तरह से मिलता रहा तो मुझे यकीन है कि एक ना एक दिन हम अपने लक्ष्य को अवश्य प्राप्त करके रहेंगे। मुझे जानकारी है कार्यकर्ताओं ने इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए पिछले 24 घंटे से अपनी भूख, प्यास, नींद सबको त्याग करके, गांव-गांव प्रचार करके इस कार्यक्रम को सफल बनाने का प्रयास किया है। यकीन मानिए, आपका यह त्याग, ये त्याग, तपस्या, यह तप व्यर्थ नहीं जाएगा। आप प्रयास करते रहिए, एक ना एक दिन सफल अवश्य होंगे। आप समृद्धशाली हो, खुशहाल हो, मुस्कुराते रहिए, धर्म अध्यात्म के पथ पर बढ़ते रहिए। प्रकट सत्ता के चरणों में यही कामना करते हुए यहाँ पर उपस्थित समस्त भाइयों बहनों को एक बार पुनः जय माता की, जय गुरुवर की।
बोलो सदगुरुदेव भगवान की, जगत जननी दम्बे मात की, बोलो सच्चे दरबार की। इस तरह से सिद्धाश्रम रत्न शक्ति स्वरूपा परम पूजनीय संध्या दीदी जी के द्वारा हम सबको दिव्य उद्बोधन पूज्य सदगुरु भगवान के आशीर्वचन प्राप्त हुए। एक बार फिर हम परम पूजनीय दीदी जी के चरणों में सत सत वंदन करते हैं और हम सबके बीच में सिद्धाश्रम रत्न भारतीय शक्ति चेतना पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं परम सम्मानीय सौरभ द्विवेदी अनूप भैया जी के स्वागत अभिनंदन वंदन में यह चार पंक्तियां हम समर्पित करते हैं। बैठ जाएं आप लोग, अभी समापन नहीं हुआ है कार्यक्रम का। युवा शक्ति के प्रेरक जिनसे युवा प्रेरणा पाते हैं, सिद्धाश्रम से हम सबके बीच में जो रत्न आते हैं, एक एक कड़ी सिद्धाश्रम की बहुत महत्वपूर्ण है। गुरुवर के आशीर्वाद देने के अपने तरीके हैं, कई झरोखे गुरुवर ने खोल दिए, कहीं से भी आशीर्वाद हमको प्रदान कर देते हैं। और सिद्धाश्रम रत्न हमें वह आशीर्वाद प्रदान करने के लिए एक महत्वपूर्ण कड़ी और बहुत महत्वपूर्ण बात होती है। आप थोड़ा सा और धैर्य रखें। यह चार पंक्तियां युवा शक्ति के प्रेरक जिनसे युवा प्रेरणा पाते हैं, गुरुवर के पावन पथ पर खुद चलते हमें चलाते हैं। सिद्धाश्रम के रत्न अनूप जी के चरणों में बंधन है। सिद्धाश्रम से गुरुवर जी की कृपा हमेशा लाते हैं, कृपा हमेशा लाते हैं। हम सादर आमंत्रित करेंगे भारतीय शक्ति चेतना पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सिद्धाश्रम रत्न परम सम्मानीय सौरभ द्विवेदी अनूप भैया जी से, वह भी आकर अपने महत्वपूर्ण उद्बोधन हम सबको प्रदान करें। बोलो सदगुरुदेव भगवान की।
बोलिए भगवती माता आदिशक्ति जगत जननी जगदम्बे मात की, परम पूज्य परमहंस योगीराज शिव शक्ति पुत्र जी महाराज की, बोलिए सच्चे दरबार की।
यहाँ पर आए हुए भगवती मानव कल्याण संगठन भारतीय शक्ति चेतना पार्टी के सभी पदाधिकारी, सदस्य और इस ग्राम व ग्राम के आसपास से आए हुए सभी भाइयों बहनों को मेरा सादर जय माता की जय गुरु। पाँच मिनट का और समय लूंगा आपका। काफी महत्वपूर्ण जानकारियां यहाँ पर आए सभी लोगों को प्राप्त हुई। यहाँ पर जितने भी लोग पिछले 24 घंटे से हैं, 12 घंटे से हैं, या अभी आधे घंटे पहले आए हैं, या इसी क्षण आए हैं, आप विश्वास रखिए कि आप आदि शक्ति जगत जननी जगदम्बे माता और एक चेतनावान ऋषि के उस दर पर बैठे हुए हैं जहां पर आने वाला व्यक्ति यदि उसके हृदय में रंच मात भी श्रद्धा होगी तो खाली हाथ कभी भी वापस नहीं जाता। यह एक चैतन्य स्थल है। किसी वीरान खंडहर में भी चले जाइए और वहां पर बैठ करके किसी भी चेतनावान गुरु हो या चेतनावान ऋषि हो या आदि शक्ति जगत जननी जगदम्बे माता या किसी भी देवी देवताओं की आराधना करिए, मंत्रों का जाप करिए, उनका ध्यान करिए, आपको बैठे बैठे ही बहुत कुछ प्राप्त होगा। तो यहाँ पर तो 24 घंटे से नशे मांसाहार से मुक्त चरित्रवान शक्ति योद्धाओं के द्वारा बैठ करके दुर्गा चालीसा का पाठ किया गया है। आप जब यहाँ पर प्रणाम करने आना, आप अपने बाल बच्चों के लिए, घर परिवार के लिए, जीवन यापन के लिए कुछ मांगना या मत मांगना, केवल इतना मांग लेना कि हे गुरुदेव जी महाराज, हे जगत जननी जगदम्बे माता, मेरे जीवन में जो भी अवगुण हो, जो भी विकार हो, जो भी कमियां हो, उसे मैं आपके चरणों में छोड़ करके जा रहा हूं और संकल्प लेता हूं कि आजीवन नशे मांसाहार से मुक्त चरित्रवानों का जीवन जीते हुए मानवता की सेवा में अपना जीवन बिताऊंगा। इतना आप मांग के जाइए, आपके जीवन में जो भी अभाव होगा उसकी पूर्ति अपने आप होती चली जाएगी। यह मां का दरबार है, यहां पर बिना मांगे सब कुछ प्राप्त होता है यदि पात्रता हो तो। और उसी पात्रता को समाज में विकसित करने के लिए परम पूज्य योगीराज शिव शक्ति पुत्र जी महाराज ने अपनी आध्यात्मिक यात्रा को समाज के बीच तय किया है।
यदि हम नाम लेते हैं परम पूज्य योगीराज शिव शक्ति पुत्र जी महाराज, कोई नया व्यक्ति सुनता है तो सुनता है हाँ कोई साधु संत संन्यासी हैं। उसे लगता होगा कि पूरे भारत देश में तो हजारों की संख्या में साधु संत संन्यासी हैं और समाज का मार्गदर्शन करते हैं, समाज को ज्ञान देते हैं। बहुत सारे पंडाल लगते हैं जहां पर कथा भागवत के कार्यक्रम होते हैं, बहुत सारे धार्मिक अनुष्ठान होते हैं। तो इसमें क्या अलग बात होगी? इसमें अलग बात इतना ही है कि दुनिया भर के साधु संत संन्यासी हम सभी का सम्मान करते हैं, लेकिन आज तक हमने किसी को नहीं देखा कि जो ज्ञान समाज को दे रहा हो उस ज्ञान की प्राप्ति पहले स्वतः कर चुका हो। हमारे परम पूज्य गुरुदेव योगीराज शक्तिपुत्र जी महाराज जो भी ज्ञान समाज को प्रदान कर रहे हैं उस ज्ञान को पहले उन्होंने स्वतः प्राप्त किया है। अगर वो कहते हैं कि तुम मेरे बताए हुए साधना क्रम को करो, तुम्हारे जीवन की कमियां दूर होंगी, विकार दूर होंगे, तुम्हें अगर तुम भक्ति के पथ पर बढ़ गए तो तुम्हें आदि शक्ति जगत जननी जगदम्बे माता के दर्शन होंगे। तो परम पूज्य गुरुदेव जी महाराज ने उसी रास्ते को तय करके महान तपस्या के द्वारा आदि शक्ति जगत जननी जगदम्बे माता के दर्शन स्वतः प्राप्त किए हैं। यह सामान्य बात नहीं है। परम पूज्य गुरुदेव जी महाराज के द्वारा भगवती मानव कल्याण संगठन का निर्माण किया गया है। एक ऐसा अनूठा संगठन जिस तरह का दूसरा संगठन पूरे विश्व में आपको देखने पर भी नहीं मिलेगा। यह केवल कहने की बात नहीं, आज पूरा भारत देश जिन भी विसंगतियों से जूझ रहा है, जिन भी चीजों के कारण भारत देश का पतन हो रहा है, उन सभी चीजों से, उन सभी कार्यों से, दुष्कार्यों से समाज को अलग करने के लिए ही भगवती मानव कल्याण संगठन का गठन किया गया है। और ऐसा संगठन जिसकी कथनी और करनी में कोई अंतर नहीं है। हम कहते हैं कि हम समाज को नशा मुक्त करने आए हैं। हम लोगों को कहते हैं जहां भी हमारे कार्यक्रम होते हैं, जहां भी हमारा गुरु भाई जाता है, हमारी गुरु बहन जाती है, वह लोगों को सबसे पहले नशा मुक्ति का संदेश देती है। और संदेश तब देती है, हमारा गुरु भाई संदेश तब देता है, संगठन का सदस्य नशा मुक्त होने के लिए किसी को प्रेरित तब करता है जब वह स्वतः है कई कई वर्षों से नशा छोड़ करके और नशा मुक्त जीवन जी रहा होता है, तभी प्रभाव पड़ता है समाज में। यही कारण है कि पूरे भगवती मानव कल्याण संगठन में 50 लाख से अधिक लोग नशा मुक्त लोग जुड़ करके और समाज के लिए कार्य कर रहे हैं।
यह सामान्य बात नहीं है। हर सरकारें रो रही हैं। हमारे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान। भगवती मानव कल्याण संगठन के द्वारा उठाए गए आवाज के कारण विवश हैं कि आज नशा मुक्ति की बात करते हैं, लेकिन नशा मुक्त कर नहीं पा रहे, केवल बात कर रहे हैं। भगवती मानव कल्याण संगठन उनका विरोधी नहीं, उनका सहयोगी है। उन्हें समझना चाहिए कि जब आज वह भले ही तसल्ली के लिए ही, झूठ ही सही, लेकिन आज वह यदि मन से नशा मुक्त समाज की बात करते हैं तो समाज को नशा मुक्त करने के लिए भगवती मानव कल्याण संगठन जो कार्य कर रहा है, दूसरा कोई व्यक्ति या संस्था कार्य नहीं कर रही। नशा, आप समझिए, नशे के बारे में जानना हो तो जाइए किसी घर में, उस स्त्री से पूछिए, उस महिला से पूछिए जिसका पति रात में शराब पी करके आता हो, महीने में दो हजार रुपए कमाता हो, दो हजार रुपए का शराब पी करके आ जाता हो और रात भर बीवी बच्चों को मारता हो। उस घर के व्यक्ति से पूछिए जिसका बेटा सौ रुपए के लिए अपनी मां का गला काट देता है, क्योंकि उसकी मां शराब पीने के लिए उसे सौ रुपए नहीं देती। आज समाज का पतन नशे के कारण किस कदर हो रहा है, उसको देखने समझने का प्रयास करिए। नशे से समाज की इतनी बड़ी हानि हो रही है, इसीलिए मैं कहता हूं कि आप गर्व करिए कि आप भगवती मानव कल्याण संगठन के सदस्य हैं जो समाज को नशा मुक्त करने के लिए कार्य कर रहा है। हम स्वतः नशा छोड़ करके जीवन जीते हैं और नशा छुड़ाने का भी काम कर रहे हैं। और इतना ही नहीं, जहां हमारा संगठन सशक्त है, जहां हमारे संगठन के गुरु भाई बहन पर्याप्त संख्या में हैं, जहां पर वो खड़े नजर आते हैं, वहां पर जब कोई शराब माफिया गाड़ी में शराब की पेटी लाद करके अवैध शराब का धंधा करने के लिए निकलता है तो उसकी धड़कन तेज रहती है कि कहीं भगवती मानव कल्याण संगठन के रक्षा कवचधारी सदस्य न मिल जाएं, उनसे कहीं उसकी भेंट ना हो जाए। वह जब रास्ते से निकलता है तो देखता है कि सड़क के किनारे कहीं कोई ऐसा घर तो नहीं जिसमें शक्ति ध्वज लहरा रहा हो। अगर वहां होगा तो छत में खड़ा हुआ कोई अगर संगठन का सदस्य मुझे देख लिया तो ये एक हो करके जा करके मुझे पकड़ लेंगे और पुलिस के हवाले कर देंगे। यह भय आज सता रहा है लोगों को। भगवती मानव कल्याण संगठन आज वह कार्य कर रहा है। भगवती मानव कल्याण संगठन से जुड़ा व्यक्ति जीव हत्या नहीं करता, मांसाहार नहीं करता। आज स्वास्थ्य विशेषज्ञ डॉक्टर वैज्ञानिक चिल्ला रहे हैं कि पर्यावरण की हानि हो रही है, मनुष्यत्व की हानि हो रही है। हमारे धर्माधिकारी चिल्ला रहे हैं कि नॉन वेज मत खाओ, जीव हत्या मत करो, मांसाहार मत करो। कोई सुनने वाला नहीं है। लेकिन जितने हमारे कार्यक्रम होते हैं, जितने परम पूज्य गुरुदेव जी महाराज के शिविर होते हैं, सभी शिविरों में कम से कम दस पंद्रह हजार व्यक्ति संकल्पित होते हैं जो नशा और मांसाहार से मुक्त होने का संकल्प लेते हैं।
हमारी यात्रा धीरे धीरे बढ़ रही है। हम किसी को डंडा मार करके नहीं बदलते। परम पूज्य योगी राज शक्ति पुत्र जी महाराज के तप का वह प्रभाव है कि धीरे धीरे करके ज्योति से ज्योति जलती जा, चली जा रही है और जहां घना अंधेरा छाया हुआ है वहां पर एक उम्मीद की किरण जाग रही है भगवती मानव कल्याण संगठन के रूप में। अतः जहां तक भी मेरी आवाज जा रही हो, सभी ग्रामवासियों से मेरा निवेदन है कि एक बार संगठन की विचारधारा को जानने समझने का प्रयास करिए। मेरे युवा भाइयों से मेरा कहना है कि आज से हजार पांच सौ साल पहले चले जाओ, दस पचास साल पहले की बात नहीं, हजार पांच सौ साल पहले चले जाओ और मुझे बता दो कितने नाम बता सकते हो जो अच्छी नौकरी करने वाला व्यक्ति रहा हो, जो बहुत बढ़िया व्यापारी रहा हो, जो बहुत धन्ना सेठ रहा हो। ऐसे किसी एक भी व्यक्ति का मुझे नाम गिना दो जिसका व्यक्तिगत जीवन में उसका जीवन बीत गया हो। आप नहीं गिना सकते, लेकिन समाज हित में काम करने वाले, समाज सेवा के लिए काम करने वाले, समाज सुधार के लिए काम करने वाले, देश को आजादी दिलाने वाले हजारों हजार नाम आज आप जानते हो, क्योंकि उन्हें व्यक्ति, उन्होंने व्यक्तिगत जीवन से हट करके समाज सेवा के लिए अपने जीवन को कुर्बान किया था। आप रामायण काल में चले जाओ, कितने नाम आप गिना सकते हैं? गिनती के पांच दस नाम। महाभारत काल में चले जाइए, गिनती के पांच दस नाम आप गिना सकते हैं। इसी तरह आज भी युग परिवर्तन का यह काल चल रहा है। परम पूज्य गुरुदेव जी महाराज ने सभी का आह्वान किया है। आप विद्यार्थी हैं, आप व्यापारी हैं, आप नौकरी करने वाले हैं, कोई भी हो, अपने घर परिवार का काम करते हुए, अपने गृहस्थ धर्म का पालन करते हुए और अपने 24 घंटे में से एक दो घंटा निकालिए, क्योंकि यह आपका कर्तव्य है। अगर आप खड़े नहीं होंगे तो आसुरी शक्तियां समाज के पतन के लिए मुंह उठा करके खड़ी हुई हैं और समाज का पतन हो रहा है। हमें आपको एक होना होगा। परम पूज्य गुरुदेव जी महाराज ने महिलाओं का आह्वान किया है कि आइए भगवती मानव कल्याण संगठन में पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिला करके समाज हित के लिए, समाज सुधार के लिए, राष्ट्र निर्माण के लिए खड़े हो जाइए। ऐसा सशक्त मंच आपको पूरी दुनिया में दूसरा कोई नहीं मिलेगा। आपका जीवन केवल घर के चूल्हा चौका के लिए या किसी ऑफिस में जाकर के नौकरी करने के लिए नहीं हुआ है। आपकी आदर्श है रानी लक्ष्मीबाई, जिन्होंने अपने पीठ पर अपने बच्चे को बांध करके और अंग्रेजों से तलवारबाजी की थी और अपने देश की आजादी में एक महत्वपूर्ण योगदान दिया था। भगवती मानव कल्याण संगठन, भारतीय शक्ति चेतना पार्टी और पंचजोत शक्ति सिद्धाश्रम के माध्यम से परम पूज्य सदगुरुदेव योगी राशि शक्ति पुत्र जी महाराज के निर्देशन मार्गदर्शन में युग परिवर्तन का कार्य हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है। हम केवल कथा कहानी नहीं सुनाते, हमारी चाहे आरती का कार्यक्रम हो, चाहे चालीसा का कार्यक्रम हो, या गुरुदेव जी महाराज के शिविर का कार्यक्रम हो, कहीं भी कथा कहानी या किताबी बातें नहीं सुनाई जाती, बल्कि आप परम पूज्य गुरुदेव जी महाराज के चरणों में जाएंगे। आप रोज जाइए आश्रम, आपको नित्य प्रतिदिन परम पूज्य गुरुदेव जी महाराज मिलने का समय देते हैं, अपना आशीर्वाद प्रदान करते हैं। और जब गुरुदेव जी महाराज का शिविर लगता है तब एक बार समय निकाल करके अवश्य जाइए। आपकी जीवन की ऐसी कोई मनोकामना हो ही नहीं सकती जो परम पूज्य गुरुदेव जी महाराज के शिविर में जाने पर पूर्ण न हो जाए। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आपकी कमियों को, अवगुणों को, आपके विकारों को परम पूज्य गुरुदेव जी महाराज स्वतः ले लेते हैं और आपको अपना आशीर्वाद देते हैं। आपका जीवन पुरुषार्थी बनता है, पराक्रमी बनता है। आप भले दोबारा गुरुदेव जी महाराज के पास न जाइए, लेकिन आपके जीवन को गुरुदेव जी महाराज इतना संवार देते हैं कि आप उनसे करोड़ों किलोमीटर दूरी भी रहो तो आपके जीवन में आप अपना कल्याण स्वतः करते जाते हैं। आपको यहाँ गुलाम नहीं बनाया जाता, आपको आदि नहीं बनाया जाता, बल्कि आपको साधक बनाया जाता है। साधना आवश्यक है। और साधना क्या है? साधना केवल पूजा पाठ नहीं है। हम यदि कहें कि हम रक्षा कवच डालते हैं तो यह केवल पांडित्य का प्रतीक नहीं कि आपको पंडित बनाया जा रहा हो, यह संकल्प का प्रतीक है। कोई भी रक्षा कवच डाला हुआ व्यक्ति रक्षा कवच डालता है, इसका मतलब यह होता है कि वह व्यक्ति नशा नहीं करता, वह मांसाहार नहीं करता, चरित्रहीनता नहीं करता, वह नित्य प्रतिदिन सूर्योदय के समय उठता है, नित्य प्रतिदिन अपने गुरुवर और माँ की आराधना करता है और अपने जीवन में, चाहे उसके जीवन में कितनी भी कमियां हो, लेकिन अपने घर से निकल करके रोज जाकर के समाज कल्याण के लिए कार्य करता है। यह रक्षा कवच डालने का मतलब यह है। यहाँ केवल बात नहीं होता भाइयों बहनों, काम होता है, परिवर्तन होता है, जो कहा जाता है वह किया जाता है। और आज व्यापक पैमाने पर केवल धर्म के लिए ही नहीं, धर्म के लिए भी, राष्ट्र के लिए भी, मानवता के लिए भी यह संगठन केवल समाज सेवक नहीं बल्कि समाज सुधारक तैयार कर रहा है। अपने जान जोखिम में डाल करके लोग आज समाज निर्माण का युग परिवर्तन के लिए कार्य कर रहे हैं। अतः आप सभी का आह्वान है कि एक बार आइए, इस विचारधारा को जानने समझने का प्रयास करिए। और आज यह विचारधारा केवल भारत देश ही नहीं, भारत देश के अलावा भी कई कई देशों में लोगों को परिवर्तित करने का कार्य कर रही है। और परम पूज्य गुरुदेव योगी राशि शक्ति पुत्र जी महाराज की भविष्यवाणी है कि आने वाले समय में भगवती मानव कल्याण संगठन और भारतीय शक्ति चेतना पार्टी के संयुक्त प्रयास से ही भारत देश विश्व गुरु के पद पर आसीन होगा। धर्म और राजनीति की बात जब आती है तो लोग कहते हैं कि पूजा पाठ करने वाले राजनीति करने लगे। तो भारत देश में पूजा पाठ करने वालों ने ही जब जब राजनीति की है तभी तभी भारत देश में परिवर्तन आया है। चाहे भगवान राम को देख लीजिए, भगवान कृष्ण को देख लीजिए, महाराज शिवाजी को देख लीजिए। शिवाजी महाराज के भी तो सर्व-, सर्वसमर्थ रामदास गुरु होते थे। सिखों में देख लीजिए, जितने भी गुरु होते थे सभी पूजा पाठ करते थे, सभी धर्म कर्म करने वाले होते थे। भारत देश का इतिहास उठा करके देख लीजिए, आज भारत देश का जो पतन चाहते हैं वही राजनेता आपको बहकाते हैं कि ये पूजा पाठ करने वाले कैसे धर्म कर्म करने लगे, कैसे राजनीति करने लगे। धर्म से जब जब राजनीति मिलेगी तभी तभी राजनीति देश का भविष्य का, देश के भविष्य को संवार सकती है, सुधार सकती है, अन्यथा ऐसा कभी नहीं हो सकता। अतः सभी का आह्वान है, नवरात्रि का शिविर अक्टूबर माह में शारदीय नवरात्रि का जो शिविर पंजो शक्ति सिद्धाश्रम धाम में होना है, आप प्रयास करिए। साल में एक ही शिविर होता है आश्रम में, जो निःशुल्क रूप से होता है। आप कभी भी आश्रम में आइए, सारी व्यवस्थाएं आपको वहां निःशुल्क मिलेंगी। उस शिविर में आप आने का प्रयास करिए। ज्यादा से ज्यादा आरती चालीसा का क्रम करें और अपने घरों में करवाएं, क्योंकि भगवती मानव कल्याण संगठन निःशुल्क आरती चालीसा का क्रम करवाता है। आपके घर में कोई भी समस्या हो, किसी भी तरह की परेशानी हो, अगर धार्मिक गतिविधियों से वहां कल्याण होना होगा तो एक दुर्गा चालीसा का पाठ आप करवा लीजिए। आपके घर में ऐसी कोई समस्या हो ही नहीं सकती जिसमें मां की कृपा से समाधान प्राप्त न हो जाए। यहाँ पर बहुत अच्छा कार्यक्रम किया गया, अच्छा प्रयास किया गया और आप प्रयास करते रहें। गुरु और माँ का आशीर्वाद जहां जहां तक आप पहुंचे वहां वहां तक पहुंचा सकें। गुरु और माँ की कृपा से इस क्षेत्र में सभी लोग नशा मुक्त हों, मांसाहार मुक्त हों, अपने जीवन को पुरुषार्थी बना सकें, आत्म कल्याण कर सकें, समाज कल्याण कर सकें। गुरुवर माँ के चरणों में इसी निवेदन के साथ पुनः आप सभी से जय माता की, जय गुरुवर की।
सदगुरुदेव भगवान की, जगत जननी दम्बे मात की। इस तरह से सिद्धाश्रम रत्न परम सम्मानीय सौरभ द्विवेदी अनूप भैया जी के द्वारा भी हमें महत्वपूर्ण वह विचारधारा जो हम सबके जीवन का कल्याण कर सकती है। आए एक एक शब्द को अपने जीवन में उतारें, आज से ही परिवर्तन करें। अंत में हम सादर आमंत्रित करते हैं आभार व्यक्त करने के लिए भगवती मानव कल्याण संगठन शाखा तहसील रैपुरा के तहसील उपाध्यक्ष सम्मान्य श्री बबलू यादव जी, ग्राम जामुनडांड से वह आकर समस्त माँ भक्तों का आभार व्यक्त करें। जय गुरुवर की, जय माता की।